क्या होगा यदि anaconda आपको निगल जाए? दोस्तों, दादी नानी से आपने भी कहानियां सुनी होंगी कि किसी राजकुमार को एक बहुत बड़े सांप ने निगल लिया, फिर राजकुमार सांप का पेट काटकर सुरक्षित बाहर निकल गया। anaconda फिल्म में भी एक बड़ा सांप इंसान को निगल जाता है, लेकिन क्या ऐसा वास्तव में संभव है? क्या anaconda किसी इंसान को निगल सकता है? इंसान को निगलने में कितना समय लगेगा? कितने समय में इंसान की मौत हो जाएगी? इंसान को डाइजेस्ट करने में anaconda को कितना समय लगेगा? और anaconda ने आज तक किसी इंसान को अपना शिकार बनाया है? चलिए फिर इन्हीं सवालों का जवाब ढूंढते हैं rahasya talk show की इस नई वीडियो में। anaconda दुनिया में पाया जाने वाला सबसे बड़ा सांप है। फीमेल anaconda की औसत लंबाई पंद्रह फीट और मेल anaconda की लंबाई नौ फीट तक होती है। हालांकि अब तक के मिले सबसे लंबे anaconda की लंबाई तीस फीट तक पाई गई और इसका वजन दो सौ किलोग्राम पाया गया। anaconda का पसंदीदा शिकार हिरण, जंगली सुअर और बकरी है। कुछ anaconda मगरमच्छ का भी शिकार कर लेते हैं। एक बार शिकार करने के बाद anaconda छह से बारह महीने तक आसानी से रह सकता है। लेकिन क्या anaconda इंसान को निगल सकता है? वैसे तो anaconda इंसान से डरता है और दूर ही रहता है, लेकिन यह भी संभव है कि मौका मिलते ही anaconda इंसान का भी शिकार कर ले। अपने शिकार को निगलने से पहले anaconda उसे अपने शरीर से लपेटते हुए दबाकर मार देता है। शिकार पर anaconda का दबाव चार हज़ार किलोग्राम तक का होता है। इतने प्रेशर से ब्लड सर्कुलेशन बंद हो जाता है और फिर सांस रुकने या हार्ट फेलियर से शिकार मर जाता है। anaconda तब तक अपने शिकार को लपेटे रहता है जब तक कि शिकार की धड़कन बंद ना हो जाए। anaconda दिल की धड़कन महसूस कर सकता है। यदि anaconda इंसान का शिकार करता है तो वो निगलने से पहले उसे मारने की कोशिश करेगा। अपने शिकार को मारने के लिए anaconda को ज्यादा मेहनत करने की आवश्यकता नहीं होती। अपने शिकार को शरीर में लपेटकर anaconda शिकार के मरने का इंतजार करता है। इससे ये बात तो क्लियर हो जाती है कि anaconda इंसान का शिकार कर भी ले तो भी वो उसे निगलने से पहले मार देगा और मारने के बाद ही उसे निगलेगा। anaconda के मुंह में कोई दांत नहीं होता, वो इंसान को समूचा ही निगलने की कोशिश करेगा। anaconda के मुंह में अत्यधिक मात्रा में लार मौजूद रहता है। ये लार इंसान को या किसी भी शिकार को निगलने में मदद करता है। anaconda का शरीर भी इंसान को अंदर की ओर पुश करता है और शिकार को दबाते हुए अंदर कर लेता है। किसी इंसान की बॉडी के anaconda के पेट में पहुंचने के बाद उसे पचाने की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। पेट में कुछ भी पहुंचने के बाद anaconda की आंत से भारी मात्रा में रासायनिक पदार्थ रिलीज होता है। ये एसिड इतना पावरफुल होता है कि मगरमच्छ की मोटी चमड़ी को भी तीन दिन में गला दे।
इस एसिड से इंसान की स्किन कुछ ही घंटों में गल जाएगी। anaconda के पेट में और अंदर छोटी आंत में जाने पर इंसान के शरीर की ऊपरी परत पूरी तरह खत्म हो चुकी होगी। छोटी आंत में जाते हुए anaconda इंसान के शरीर को और डाइजेस्ट होना शुरू कर देगा। छोटी आंत में जाते हुए anaconda इंसान के शरीर को दबा देगा, जिससे हड्डियां भी टूट जाएंगी। छोटी आंत में जाने पर लीवर और पैनक्रियाज से पावरफुल एंजाइम रिलीज होगा। एसिड और एंजाइम से इंसान का शरीर पूरी तरह से डाइजेस्ट होना शुरू हो जाएगा। इंसान को पूरी तरह डाइजेस्ट होने में चार से छह हफ्ते का समय लगेगा। anaconda की आंत में मौजूद एसिड और एंजाइम इतना पावरफुल होता है कि हड्डियां भी डाइजेस्ट हो जाएंगी। यदि anaconda किसी इंसान को जिंदा ही निगल लेता है तो वो इंसान कुछ ही घंटों में दम तोड़ देगा। anaconda के अंदर जिंदा जाने पर निगलने के बाद अंदर जाते ही सफोकेशन की वजह से उस व्यक्ति की मौत हो जाएगी। सफोकेशन से बच भी गए तो anaconda के शारीरिक दबाव से दबकर वो इंसान मर जाएगा। इन दोनों से बच जाए तो फिर anaconda के पेट में एसिड और एंजाइम की वजह से उसकी बॉडी गल जाएगी और फिर वो मर जाएगा। कहानी और फिल्म जैसा एक्चुअल लाइफ में पॉसिबल नहीं है कि anaconda का पेट चीर कर कोई इंसान बाहर निकल आए। आपको जानकर हैरानी होगी कि दुनिया में एक ऐसा भी पागल शख्स है जो खुद anaconda का शिकार बनना चाहता था। anaconda का शिकार बनने के लिए उसने काफी तैयारी भी की। उस शख्स का नाम पॉल रोजोली है। ये अमेरिका का रहने वाला है और दो हज़ार चौदह में पॉल ने खुद को anaconda का शिकार बनने की घोषणा की थी। इसे डिस्कवरी चैनल पर इटन अलाइव नाम से दिखाया भी गया था। anaconda के पास जाने से पहले पॉल ने snake प्रूफ सूट भी पहना था। सांप के पास जाने के बाद शुरू में तो anaconda पॉल को इग्नोर करता गया, पर पॉल उसे उकसाता गया। फाइनली anaconda ने पॉल पर अटैक किया। अटैक करने के बाद anaconda ने पॉल को लपेट कर दबाना शुरू किया। अत्यधिक प्रेशर की वजह से पॉल की बांह और कंधे की हड्डी टूट गई। दर्द की वजह से पॉल ने अपना प्लान कैंसिल किया और मदद के लिए आवाज लगाई। पॉल को anaconda से बचा लिया गया और वो पूरी तरह घायल हो चुका था। उसे महीनों हॉस्पिटल में रहना पड़ा। पॉल की इस हरकत की वजह से उसे काफी आलोचनाएं झेलनी पड़ी। पेटा ने भी anaconda के साथ खिलवाड़ करने के लिए पॉल के खिलाफ नाराजगी जताई। हालांकि पॉल खुद भी जानवरों के संरक्षण के लिए काम करते हैं। पॉल ने इंडिया में भी बाघ के संरक्षण के सिलसिले में काम किया है। पूरी दुनिया में कहीं भी anaconda द्वारा इंसान को खाए जाने की घटना अभी तक नहीं हुई है। आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट में जरूर बता दीजिएगा।